एक्सिस mutual fund ने अपने नोटिस कम एडेंडम के द्वारा एक कॉमन इन्वेस्टर्स को सूचित किया है कि उन्होंने अपने SIP top up facility के टर्म्स में कुछ बड़े परिवर्तन किए हैं और यह परिवर्तन 7 नवंबर 2024 से ऑलरेडी लागू हो गई है। आज हम चर्चा करेंगे उन्हीं परिवर्तन के बारे में, उनके की फीचर्स के बारे में और देखेंगे कि इस परिवर्तन से एक कॉमन SIP इन्वेस्टर्स को क्या फ़ायदे हैं। नमस्कार, astound taxfin के नए वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम डीएम झा है। अब एक्सिस mutual fund के SIP इन्वेस्टर अपना SIP इंस्टॉलमेंट दो तरीके से बढ़ा सकते हैं। एक तो जितने SIP इंस्टॉलमेंट है उसका परसेंटेज के हिसाब से, और दूसरा कोई भी फिक्स्ड अमाउंट। और ये जब भी बढ़ाने की तिथि तय करेंगे, ये तिथि या तो आप पहले से प्री डिटरमिन्ड इंटरवल हो सकता है, या जब in between the SIP tenure आपको लगे कि हमें top up facility करनी है, आइदर परसेंटेज वाइज या फिक्स्ड अमाउंट के द्वारा, वो किसी भी समय कर सकते हैं। अभी तक percentage wise top up facility केवल फिजिकल मोड में थी, लेकिन फिजिकल मोड में भी Axis ELSS tax saver fund में परसेंटेज वाइज टॉपअप करने की सुविधाएं नहीं थी। जब आप टॉपअप करेंगे या तो परसेंटेज वाइज या फिक्स्ड अमाउंट, उसमें मिनिमम अमाउंट एक रुपये की होगी और उसके बाद एक रुपये के मल्टीपल में होगी। लेकिन ये minimum amount Axis ELSS tax saver fund में पाँच सौ रुपये हैं और उसके बाद पाँच सौ रुपये के मल्टीपल में ही Axis ELSS tax saver fund में आप टॉपअप कर सकते हैं। नंबर दो, मिनिमम परसेंटेज यानी SIP अमाउंट यदि आप टॉपअप करना चाहते हैं तो SIP अमाउंट का मिनिमम परसेंटेज जो हाइक करना पड़ेगा, टॉपअप करना पड़ेगा, वो पाँच परसेंट होगा और उसके बाद पाँच परसेंट के मल्टीपल में ही होगा। लेकिन एप्लीकेशन भरने में यदि कोई टॉपअप अमाउंट या परसेंटेज वाइज या फिक्स्ड वाइज में कोई डिस्क्रिपेंसी पाई जाएंगी तो उस SIP को माना जाएगा कि ये without any top up facility की SIP है। इसमें एक और जो फीचर्स हैं कि यदि आपने top up facility एक बार कर ली, पाँच परसेंट, दस परसेंट या फिक्स्ड अमाउंट जो भी है वो यदि कर ली, तो जब तक SIP का टेन्योर होगा उस टेन्योर के बीच उसको आप कैंसिल नहीं कर सकते। यदि आपको कैंसिल करना है तो आपको पूरी SIP ही बंद कर, स्टॉप करनी पड़ेगी, उस, उसको कैंसिल करनी पड़ेगी। ये top up facility केवल मंथली फ्रिक्वेंसी वाले SIP को ही उपलब्ध है। टॉप अप की फैसिलिटी या तो हाफ ईयरली हो सकती है या ईयरली हो सकती है।
और यदि आपने top up facility की फ्रिक्वेंसी इंडिकेट नहीं की है तो मानी जाएगी बाय डिफ़ॉल्ट कि वो आपकी ईयरली टॉपअप फ्रिक्वेंसी है। और टॉपअप की डेट भी जो करस्पॉन्ड करेगी वो SIP रजिस्ट्रेशन डेट से करस्पॉन्ड करेगी, यानी यदि आपने 1 जनवरी को SIP रजिस्टर्ड की है और आप yearly top up frequency opt कर रहे हैं तो इसका मतलब अगले साल की 1 जनवरी को ही SIP top up होगी। SIP top up की पहली रजिस्ट्रेशन SIP रजिस्ट्रेशन के 6 महीने के बाद ही हो सकती है और उसके बाद छः पहली SIP top up registered कराने के बाद यदि फर्दर कोई और SIP top up registered कराना चाहते हैं तो वो पहली SIP top up के 3 महीने के बाद ही हो सकती है। SIP की डेट जो पूर्व में थी वो कि 1 तारीख से लेकर 28 तारीख तक थी, 29, 30 और 31 तारीख को नहीं हुआ करती थी, लेकिन इस परिवर्तन में आप महीने के आखिरी डेट में भी SIP का डेट चूज कर सकते हैं। जब आप SIP top up का रिक्वेस्ट देंगे, जो भी डेट SIP top up की डेट होगी उसके कम से कम 21 दिन पहले आपको इस बारे में आइदर ऑनलाइन या ऑफलाइन रिक्वेस्ट करना पड़ेगा। तभी आपको, यदि आप 21 दिन से कम में देंगे तो अगली फ्रिक्वेंसी जो भी आएगी उस फ्रिक्वेंसी डेट को आपकी टॉपअप मानी जाएगी। SIP top up facility के इस, इस टर्म्स के चेंज के कारण अब उन इन्वेस्टर को, जिन इन्वेस्टर को या तो एएमसी के ऑफिस या रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफ़र एजेंट के ऑफिस जाना नहीं चाहते हैं, वो ऑनलाइन करना चाहते हैं, तो ये सुविधाएं वो ऑनलाइन ले सकते हैं। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट सुविधाएं ये मिलेंगी कि आप SIP का डेट यदि last day of the month कर दें तो उस महीने की, जिस महीने की अंतिम तिथि 29 है या 30 है या 31 है, उस तारीख को आपकी SIP instalment या तो टॉप अप इंस्टॉलमेंट या नॉर्मल इंस्टॉलमेंट आपकी कट जाएगी और इसमें आपको कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। Thank you.